सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करेंगे वह Brightcom Group लिमिटेड BCG को लेकर हम डिस्कस करेंगे। अभी कल के क्या लेवल्स हो सकते हैं, क्या स्टॉक में कल के दिन हमें तेजी बनते नजर आएगी या फिर स्टॉक जो ना कल फिर से एलसी में लॉक होते हुए नजर आने वाला है। इन सब के साथ साथ आप देखोगे एक और हमें जो अभी अपडेट देखने को मिला है और उस अपडेट से लेकर मैंने कल आपको जो डिटेल में भी बताया था, लेकिन आज और हम जो नवी वो जो अपडेट आई है, जो न्यूज़ आई है वो भी देखेंगे और उसका क्या इफेक्ट हमें स्टॉकों के ऊपर देखने को मिलेगा, BCG के ऊपर खासतौर पर। चलिए देखते हैं कंप्लीट। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ब्राइटकॉम ने जो प्रवर्तकों की हिस्सेदारी यानी कि जो प्रमोटरों की हिस्सेदारी बिक्री पर स्पष्टीकरण दिया है, लेकिन अभी भी कई सवालों के जवाब नहीं मिले हैं, सेबी के द्वारा ये बोला गया है। ब्राइटकॉम में आप देखोगे जो प्रमोटर की हिस्सेदारी इकतीस मार्च 2014 को चालीस पॉइंट फोर फाइव परसेंट प्रतिशत हमें जो है अभी घटकर इकतीस मार्च 2020 को तेरह पॉइंट नौ छः परसेंट पर देखने को मिली थी। कंपनी ने शेयरधारकों की एक स्पष्टीकरण जारी किया है, आपको पहले बता दिया, लेकिन अभी तक सेबी के नोटिस का जवाब नहीं दिया है। जो फर्म की लेखांकन प्रथाओं पर सवाल उठाए गए थे, अकाउंटिंग पर जो सवाल उठे थे, उसके ऊपर अभी तक कोई भी हमें जो अभी प्रतिक्रिया देखने को नहीं मिली है, सेबी के द्वारा ये बोला गया है। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे अभी ब्राइटकॉम के प्रमोटरों ने 2013-14 में ICICI bank, SBI bank, Canara bank, इन सब के अंदर जो अपना जो शेयर था वो गिरवी रखा था अपनी होल्डिंग। और बाद में जो आप देखोगे एक फाइल एक्सचेंज, आप देखोगे एक्सचेंज फाइलिंग में कंपनी ने कहा है, ये आपको पहले भी दिखा दिया नोटिस वगैरह। उसके बाद आप देखोगे सेबी द्वारा कारण बताओ नोटिस जारी करने के छः दिन बाद Brightcom Group ने अपना जो अभी शेयर होल्डिंग का जो डाटा है पीछे का वो दे दिया है। इसके ऊपर आपको डिटेल में बता चुके हैं। और आप देखोगे नब्बे परसेंट जो स्टॉक है वो टूट चुका है, अपने निवेशकों का बहुत बड़ा लॉस इसने जो अभी दिया है, बहुत बड़ा झटका लगा है। और इन सब के चलते आप देखोगे ये अपडेट हमें देखने को मिली है। कंपनी ने आप देखोगे बीस अप्रैल को कहा कि इन वित्तीय संस्थाओं ने गिरवी रखी जो होल्डिंग थी वो अपनी बेची है। तो ये तो मैंने आपको जो अभी वो नोटिस भी डिटेल में बता दिया था। उसके बाद जो मेन चीज़ है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो भी, दोनों ही मामलों में आप देखोगे गिरवी रखे शेयरों को वापस ले लिया गया। क्वांटम आप देखोगे क्वांटम थर्टी ट्वेंटी थ्री करोड़ शेयरों से थोड़ा अधिक था, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे भी जो मेन चीज़ है वो यहाँ से स्टार्ट होती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आप देखोगे भी कंपनी के द्वारा अपना जो शेयर होल्डिंग डाटा है वो शो करवा दिया है दो हज़ार चौदह पंद्रह से लेकर दो हज़ार उन्नीस बीस का। बट जो मेन चीज़ है उसके ऊपर सवाल उठ रही हैं। देखो जो नोटिस जारी किया है उसके अंदर आप देखोगे सिर्फ और सिर्फ शेयर होल्डिंग से रिलेटेड डाटा दिया गया है, लेकिन अभी तक अकाउंटिंग अनियमितताओं, ठीक है, यानी कि अकाउंटिंग इरेगुलरिटीज के ऊपर हमें जो है कोई भी बातचीत होती हुई नजर नहीं आई है, जो कि आप देखोगे आठ सौ अड़सठ करोड़ का मामला है।
ठीक है, यहाँ पर क्या बोला गया है भी कंपनी को जो ना अभी आप देखोगे भी जो इम्पेयरमेंट चार्ज लिया है, ठीक है, आठ सौ अड़सठ करोड़ का, वो इनको जो ना अभी आप देखोगे अपनी जो लाभ आने की जो भी इसकी विवरण था वहाँ पर दिखाना था, बट इनका कहना है कि ये जो नुकसान हुआ है वो हमारी सब्सिडरीज कंपनियों को हुआ है, ये मानना है किसका, कंपनी का। लेकिन जो सेबी है उसका क्या कहना है, ये लेखांकन अनियमितताओं के बराबर है, ठीक है, और कंपनी का वास्तविक लाभ रिपोर्ट किए गए मुनाफे से काफ़ी कम होता अगर ये यहाँ पर दिखाते। इसका इसके अलावा आप देखोगे जो संपत्ति और भंडार भी बैलेंस शीट में बताए गए से काफ़ी अलग होंगे, यह कहा गया है सेबी के द्वारा। तो इसके ऊपर आप देखोगे कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है, सेबी ने यह बोला है। उसके बाद आप देखोगे भी जो हमें देखने को मिला है दस पंद्रह के ऊपर स्टॉक एनएससी पर भी आपको जो है एलसी में लॉक होते हुए नजर आए, और जो वॉल्यूम लगी थी वो आपने देखा होगा अभी दो करोड़ प्लस स्टॉक में वॉल्यूम लग चुकी थी उस टाइम तक, ठीक है, क्योंकि एकदम से आप देखोगे स्टॉक में हपड़ा थपड़ी मच गई थी, अपडेट आई उसके बाद, और बड़ी बड़ी बल्क डीलें भी वो भी मैंने आपको जो है अभी डिटेल में दिखाई है। उसके बाद आप देखोगे नब्बे परसेंट जो स्टॉक है वो अपने जो हाई है इसका एक सौ अठारह रुपये वहाँ से टूट चुका है। काफ़ी बड़ा लॉस इन्होंने जो है अपने इन्वेस्टरों को दिया है। तो चलिए भाई आप देखोगे सेबी ने जो है अभी इसके ऊपर जो इन्होंने अपना शेयर होल्डिंग डाटा दिखाया है उसके ऊपर जो है अभी प्रतिक्रिया दी है और बोला है अभी तक सारे सवालों का जवाब नहीं दिया है। तो चलिए अब देखते हैं कल क्या हो सकता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी Brightcom Group लिमिटेड के द्वारा जो भी हमें देखने में डाटा देखने को मिला वो कैसा है, इकतालीस लाख प्लस सेल ऑर्डर हमें देखने को मिल रही हैं, कल के लिए लगे हुए हैं। आप लोग देख सकते हो मार्केट प्राइस के ऊपर, यानी कि कल स्टॉक में फिर से एलसी लगने वाला है। तो जैसे ये सेबी का एक और आप देखोगे रिपोर्ट आई सामने, उसके बाद स्टॉक के ऊपर फिर से प्रेशर बढ़ गया है और कल फिर स्टॉक के अंदर हमें जो अभी एलसी लगते नजर आएगा, क्योंकि ऑलरेडी आप देखोगे इकतालीस लाख प्लस का सेल ऑर्डर लगा हुआ है। और प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में आप देखो जो डिलीवरी उठाई गई थी, शानदार डिलीवरी, लगभग सत्तर परसेंट के आसपास डिलीवरी उठी थी। डिलीवरी अच्छी उठी अभी एनएससी बीएसई दोनों के ऊपर ही। बट जो सेल ऑर्डर है ये भी काफ़ी बड़ा है। आप देखो दो करोड़ सत्तावन लाख के आसपास आपको ट्रेड क्वांटिटी देखने को मिली है किसके अंदर, एनएससी के अंदर। और जो डिलीवरेबल क्वांटिटी रही है वो आप देखोगे लगभग एक करोड़ सत्तानवे लाख के आसपास। तो डिलीवरी अच्छी उठी है सतहत्तर परसेंट के आसपास, बट सेल ऑर्डर बढ़ा है तो स्टॉक के अंदर कल भी ऐसे लगेगा। अगर आप देखोगे स्टॉक के अंदर हलचल होती है, मूवमेंट्स होते हैं, तो कमेंट आ रहे हैं कि सर हम क्या करें, सेल करें, यहाँ पर बने रहेंगे, या फिर जो ना अभी आपको यहाँ से और स्टॉक खरीदने। बहुत सारे इन्वेस्टर्स हैं जो स्टॉक के अंदर और एंट्री लेना चाहते हैं, बट यहाँ पर जब तक ये सेबी का जो मामला है ये शांत नहीं हो जाता है, कोई भी इसके ऊपर डिसीजन निकल कर नहीं आ जाता है, तब तक हम कुछ भी नहीं कह सकते भाई। अगर जिनकी होल्डिंग है पहले ही बोला है यहाँ पर मौका मिले तो सेल करके बाहर निकलिए, क्योंकि स्टॉक सिंगल डिजिट में भी आने वाला है।
और आपने देखा भी होगा अभी एक बिजनेस टुडे के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर एक आर्टिकल आया था, उसके अंदर जो अभी पाँच रुपये के इसके नीचे में लेवल बताए जा रहे हैं कि पाँच रुपये के लेवल स्टॉक टच करेगा, ठीक है। वहाँ पर नब्बे परसेंट से जो में आप देखोगे बोल रहे हैं कि पाँच परसेंट पाँच रुपये पर आएगा स्टॉक, तो यहाँ से अगर वहाँ करंट लेवल से आप देखो बारह से पाँच रुपये पर आएगा तो कितना बड़ा लॉस और होगा। इसलिए बोल रहा था अभी जब मौका मिले स्टॉक से निकलने का तो निकलिए, ठीक है। जब तक इसके ऊपर कोई ठोस सबूत नहीं निकल कर आते हैं तब तक हम कुछ नहीं कह सकते। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.